हाँ रूफीक्स सैमसंग एटू को हैंग एन रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा की कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हैंग और र भाइस हैं सैमसंग का वो भी अगर हैंग हो जाते हैंग होने के बाद आपने आप रिस्टार्ट भी हो जाते तो यह किस तरीके का प्रॉब्लम है ठीक और आपको कैसे यह प्रॉब्लम फिक्स्ट करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको सॉलुशन बताने वाला करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज करें तो चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तो अप यह आप्लिकेशन रहे में आपने स्कू धिलेड कीजेए ठीक है बहुत बड़ा अप्लिकेशन और थीजिए बेड एप्लेकेशन जैसे की कोई अन्नों वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ एप्लेकेशन ठीक है तो उनको डिलेट कीजिए और अपने स्पेस को फ्री आप कीजिए उसके बार माई फाइल पर जाए और यहाँ भी दोस्तों इस तोरेज को फ्री आप कीजिएगा ठीक ह जब इस तोरेज आपका 40-30% empty हो जाएगा तब आप अपनी मॉबाइल सॉफ़एर को अफडेट करेंगे मॉबाइल सॉफ़एर अपडेट होने के साथ हो जाएगा तो hang और restart का जो issue है आप इसी तरीके से fix कर सकते हैं तो यह solution को आप follow करके देखे problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाता ही तो अच्छी बाद है अगर इसके बाद भी problem आते है तो आपको जाना है general management reset and then factory data reset ठीक है factory data reset पर जाके आपको directly mobile reset कर देना है जैसे reset करोगे आपका problem solve हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने hang and restart problem को fix कर सकते हैं तो जितना भी मैंने आपको solution बताया दोस्तों उसी को follow कि जाएगा तो आपका problem solve हो जाएगा आपको कोई भी डिक्कते बात में नहीं होगा ठीक है तो जो possible solution था मैंने आपको वही बताए तो आप भी उसी को follow कर लेना उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching